हाटफा मैच अपना खेल रहे हैं 200 रन बनाए हैं अभी तक स्ट्राइक रेट और बहतर हो सकता है इस समय आपका स्वागे थे अजर भाई मौंबद वसीम 243 रन इंसिस्टेन होना चाहिए कि अभी दैसे दैसे मैचिस आते जाएंगे माई एमिरेट्स के लिए उनका विकीट पर होना और उनके सामने फ्लेचर दोनों वेस्ट इंडीस के हैं एक दूसरे को जानते होंगे कई बार जो फ्रेंचाइज बिल्कुल टप्पे पर जाल रहे हैं जितने भी उन्हें दो बॉल किया थे बिल्कुल अच्छी तरह से दाल रहे हैं जोर से माने का प्रियास बाहरी किनारा हवा में गई गेंड महां पर डीप थर्ड मौझूद है फाइदा यहां पर मिला फ्लेचर को कि बिल्कुल वो बॉब डाउन होगे से इसी वज़ा से में उनको चांस लेने ही पड़ा था क्योंकि जब चांस लिए जब बॉल इतना थेज कर रहे हो अगर एज भी लगेगा तो ऊपर से चले जोड़ से बैट पिर आया और थर्ड मैन एकदम फाइन यह शौट सही है जगा बनाई थी मौहमद वसीम ने जादा इंतजार किया नहीं मौहमद वसीम ने बाजू खोले तो इसी वज़ा से बैट्समन को रूम बनाना पड़ा जब रून बना लिए तो आराम से एक शौट मारा हो गूंकि गैप इतना गैप तो और कोई पीछे फ अगर आप रूम देंगे तो बैट्समन के लिए बहुत इसी होता अगर आफ फर्स ओर में अगर आप देखेंगे तो मर्टन डिलांग ने जो भूलिंग किया ठीक से टाइम नहीं कर पाए हर एक रन जो आप फिल्ड में बचाते हैं समझिए वो रन आपको कम बनाना मेरिट के ओपर काफी प्रिशन आगा है क्योंकि दिखिए उमोमन जब माई इमेरिट की टीम खिलती तो अच्छा स्टार्ट उनका पहुत अच्छा मिलता है मेरे खाल सम्टाइम पैंशाट तक भी गया है पचास तक भी गया बड़ लेकिन यहां पर आसके आसपास रहता है हेट टू हेट अभी तो हैंड टू टो चल रहा है क्रोस सीम से डाला गया यॉरकर फुल टॉस था बल्ले पर आके गेन लगी बल्ले का चेहरा थोड़ा सा बंद हुआ तो उस गेन की दिशा बदली